नमस्कार शिक्षार्थियों, आहार विज्ञान एवं पोषण की व्याख्यान श्रृंखला में मैं गृह विज्ञान विभाग उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय से Dr. Preeti Bora आपका स्वागत करती हूँ। आज की इस व्याख्यान में हम बात करेंगे आधारभूत खाद्य समूहों के बारे में। पोषण प्राप्त करने के लिए मानव अपने आहार में कई प्रकार के खाद्य पदार्थों को सम्मिलित करता है, परंतु किसी भी एक खाद्य पदार्थ से सभी प्रकार के पोषक तत्व प्राप्त नहीं किए जा सकते हैं। एक अच्छा और उत्तम स्वास्थ्य बनाए रखने के लिए अत्यंत आवश्यक है कि उचित पोषण प्रदान करने वाले सभी खाद्य पदार्थों का बुद्धिमत्तापूर्वक चयन किया जाए और इस दिशा में यह भी आवश्यक है कि व्यक्ति को खाद्य पदार्थों के पोषणीय गुणवत्ता के संबंध में मूल जानकारी हो, जिसके आधार पर वह उचित खाद्य पदार्थों का चयन कर सके। भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद ने खाद्य पदार्थों के चयन में आसानी के लिए उनके पोषण विशेषज्ञों ने आधारीय पाँच खाद्य समूहों को विकसित किया है। आधारभूत खाद्य समूह क्या होते हैं? वे सभी खाद्य पदार्थ जिनकी पोषणीय गुणवत्ता एवं प्रकृति लगभग एक समान होती है, उन्हें एक खाद्य समूह में रखा जाता है। कौन सा खाद्य पदार्थ किस समूह में सम्मिलित किया जाएगा यह उसमें पाए जाने वाले पोषक तत्वों पर निर्भर करता है। ऐसा आवश्यक नहीं है कि एक खाद्य समूह के अंतर्गत आने वाले सभी भोज्य पदार्थों की पोषण गुणवत्ता समान हो या उसमें सभी पोषक तत्व एक समान मात्रा में उपस्थित हों, परंतु यह निश्चित है कि उन सभी में कुछ मुख्य जो पोषक तत्व होते हैं वह लगभग समान रूप से उपस्थित होते हैं। जैसे अनाज का एक खाद्य समूह है, उसमें आने वाले जितने भी खाद्य पदार्थ हैं जैसे गेहूँ, चावल, मक्का, बाजरा, ज्वार, रागी, इनसे हमें मुख्य जो पोषक तत्व मिलते हैं वो होते हैं ऊर्जा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन में थायमिन, राइबोफ्लेविन और लौह लवण जो खनिज लवण होता है वो, और रेशा, ये सब पोषक तत्व प्राप्त होते हैं। तो इन्हें एक खाद्य समूह में रखा जाता है जो होता है अनाज का खाद्य समूह। एक जैसी पोषणीय गुणवत्ता वाले खाद्य पदार्थों को एक समूह में रखने के कुछ लाभ होते हैं, जैसे इनसे पोषण विशेषज्ञों को अनुशंसित आहारी भत्ते, जिनको हम रिकमेंडेड डाइटरी अलाउंसेस कहते हैं, और उनके द्वारा निर्धारित जो पोषक तत्वों की मात्रा के अनुसार आहार नियोजन करने में सुविधा होती है। एक आम व्यक्ति को यदि खाद्य समूहों की जानकारी है तो इसके माध्यम से वह कई प्रकार के खाद्य पदार्थों को अपने आहार में शामिल कर सकता है और उनकी पोषणीय गुणवत्ता को आसानी से समझ सकता है। खाद्य समूह के प्रयोग द्वारा संतुलित आहार की दृष्टि से जो ज़्यादा उपयोगी खाद्य समूह होते हैं या खाद्य पदार्थ होते हैं उनके चयन में सुविधा होती है। आधारीय खाद्य समूह व्यवहारिक खाद्य निर्देश को बनाने में एक मूल आधार के रूप में प्रयोग किए जाते हैं।
विभिन्न प्रकार के आधारभूत खाद्य समूह विकसित किए गए हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका के कृषि विभाग यूएस डिपार्टमेंट ऑफ़ एग्रीकल्चर द्वारा आधारभूत सात खाद्य समूह प्रस्तावित किए गए हैं, जो हैं हरी एवं पीली सब्ज़ियाँ। दूसरा समूह है फलों का, जिसमें संतरा और जिसमें टमाटर, चकोतरा और कच्ची पत्ता गोभी सम्मिलित है। फिर है आलू, अन्य सब्ज़ियाँ तथा फल। चौथा है दूध तथा दुग्ध उत्पाद। पांचवा है मांस, पोल्ट्री, मछली तथा अंडे। छठा है ब्रेड, आटा और विभिन्न प्रकार के अनाज। और सातवां है मक्खन और मार्जरीन। इनसे जो पोषक तत्व प्राप्त होते हैं वह इस तालिका में दिए गए हैं। फिर अगला खाद्य समूह जो विकसित किया गया वह है आधारभूत चार खाद्य समूह। इसमें चार मोटे तौर पर जो खाद्य समूह है वह सम्मिलित किए गए हैं। जैसे पहला समूह है अनाज, मोटे खाद्यान्न, दालें। इनसे जो पोषक तत्व प्राप्त होते हैं वह मूल रूप से होते हैं ऊर्जा, प्रोटीन, विटामिन बी। दूसरा समूह है सब्जियाँ और फल, जिनसे हमें विटामिन, खनिज लवण और रेशा प्राप्त होते हैं। तीसरा है आलू, अन्य सब्जियाँ तथा फल। इनसे हमें विटामिन, खनिज लवण और रेशा प्राप्त होते हैं। साथ ही इनसे ऊर्जा भी कुछ मात्रा में प्राप्त होती है। चौथा खाद्य समूह है दूध, दुग्ध उत्पाद तथा प्राणियों से प्राप्त खाद्य समूह खाद्य पदार्थ। इनसे हमें प्रोटीन, कैल्शियम और बी विटामिन प्राप्त होते हैं। फिर अगला खाद्य समूह जो विकसित किया गया वो है आधारभूत ग्यारह खाद्य समूह। इसमें खाद्यों को एक विस्तृत श्रेणियों में विभाजित किया गया। इसमें पहला समूह है दूध एवं चीज़ और आइसक्रीम का, दूसरा मांस, पोल्ट्री, मछली, अंडा, सूखी फलियाँ, मटर तथा नट्स, अनाज, आटा एवं बेक्ड उत्पाद। चौथा सॉरी, पांचवा है खट्टे फल एवं टमाटर। फिर है गहरी हरी एवं गहरी पीली सब्जियाँ, फिर आलू, अन्य सब्जियाँ एवं फल, वसा एवं तेल तथा अंतिम है शर्करा सिरप। इनसे कई प्रकार के पोषक तत्व प्राप्त होते हैं जो इस तालिका में दिए गए हैं। भारतीयों के लिए आईसीएमआर ने आधारभूत पाँच खाद्य समूह को विकसित किया है, जिसमें पहला खाद्य समूह है अनाज एवं उनके उत्पाद। इसमें हम विभिन्न खाद्य पदार्थों को सम्मिलित करते हैं, जो हैं चावल, गेहूँ, रागी, बाजरा, मक्का, ज्वार, जई, चिवड़ा, गेहूँ का आटा। इनसे मूल पोषक तत्व जो प्राप्त होते हैं वो होते हैं ऊर्जा, प्रोटीन, अदृश्य वसा, B one, B two vitamin, folic अम्ल, लौह लवण एवं रेशा। दूसरा खाद्य समूह है दालों एवं फलियों का। इसमें सभी प्रकार की दालें जो हम रोज़मर्रा में इस्तेमाल करते हैं वो आती हैं और इनसे मूल रूप से ऊर्जा, प्रोटीन, अदृश्य वसा, वसा vitamin B one, B two, folic अम्ल, कैल्शियम, ये सब पोषक तत्व प्राप्त होते हैं। फिर है दूध एवं दूध से निर्मित खाद्य पदार्थ। इसमें दूध और उनसे जिन जितने भी खाद्य पदार्थ बनाए जाते हैं जैसे दही, पनीर, मावा, और इसमें मांस, मुर्गा, मछली, अंडा आदि भी सम्मिलित हैं। इनसे हमें मूल रूप से प्रोटीन, वसा, विटामिन बी टू और कैल्शियम प्राप्त होते हैं।
फिर अगला समूह है फल एवं सब्जियों का, हरी पत्तेदार सब्जियाँ और अन्य सब्जियों का। इसमें मूल रूप से हमें विटामिन्स और मिनरल्स प्राप्त होते हैं और कैरोटेनॉइड्स, रेशा और फोलिक अम्ल, लौह लवण आदि। फिर अंतिम खाद्य समूह है वसा एवं शक्कर का। इसमें खाने में इस्तेमाल होने वाली जितनी भी तरह के वसा और तेल होते हैं वो सब सम्मिलित होते हैं। और शक्कर में जो हम रोज़मर्रा में चीनी का इस्तेमाल करते हैं, गुड़, ये सब इसमें सम्मिलित होते हैं और इनसे मूल रूप से हमें ऊर्जा, वसा और आवश्यक वसीय अम्ल प्राप्त होते हैं। खाद्य निर्देश क्या होते हैं? खाद्य निर्देश सामान्य जनता को ध्यान में रखते हुए बनाए जाते हैं तथा आहार नियोजन में इनका बहुत महत्वपूर्ण योगदान होता है। ये खाद्य निर्देश खाद्य समूहों पर आधारित होते हैं। ये यह स्पष्ट करते हैं कि किसी एक खाद्य समूह की कितनी अंश मात्रा या कितनी सर्विंग हम अपने आहार में रोज़मर्रा में शामिल करेंगे। इसके आधार पर यह जानकारी प्राप्त की जा सकती है कि संतुलित आहार के अनुरूप किन खाद्य पदार्थों को कितनी मात्रा में आहार में सम्मिलित किया जाए। आहार निर्देश पिरामिड, जिनको हम फ़ूड गाइड पिरामिड कहते हैं, ये क्या होते हैं? संयुक्त राज्य अमेरिका के कृषि विभाग द्वारा आहारी निर्देश पिरामिड वर्ष उन्नीस में बनाए गए और भारत में यह आहारी निर्देश राष्ट्रीय पोषण संस्थान या नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ़ न्यूट्रिशन और आईसीएमआर द्वारा निर्मित किए जाते हैं। आहार निर्देश के प्रयोग से आम जनता को भोज्य पदार्थों के उचित चयन में सहायता होती है। आहार निर्देशों के अनुसार जो खाद्य पदार्थ पिरामिड के आधार में होते हैं, उनका सेवन अधिक मात्रा में किया जाता है और जैसे जैसे हम पिरामिड के शीर्ष की ओर जाते रहते हैं, उन खाद्य पदार्थों का अपेक्षाकृत कम मात्रा में इस्तेमाल किया जाता है। इस बात को आप इस चित्र के माध्यम से अच्छी तरह समझ सकते हैं। आप देख सकते हैं कि इस पिरामिड के जो निचला स्तर है, उसमें अनाज तथा अनाज उत्पाद हैं, जिनका हम ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल करते हैं। जैसे जैसे हम पिरामिड में ऊपर की तरफ़ जाते हैं, जो खाद्य पदार्थ इसमें सम्मिलित हैं, उनका इस्तेमाल कम मात्रा में किया जाता है। जैसे अनाज से कम इस्तेमाल हम सब्जियों और फलों का करते हैं, फिर मांस, मछली, दूध तथा दुग्ध उत्पाद का उससे कम और सबसे कम इस्तेमाल वसा, तेल तथा शक्कर का किया जाना चाहिए। पुनः 2005 में यूएसडीए यानी यूएस डिपार्टमेंट ऑफ़ एग्रीकल्चर ने पुराने फ़ूड पिरामिड को नए फ़ूड पिरामिड से रिप्लेस किया और यह बनाया और यह भी आहार नियोजन को सरल बनाने की दिशा में था। इसमें भी आप देख सकते हैं कि अनाज और अनाज उत्पाद, सब्ज़ियाँ, फल, दूध और दुग्ध उत्पाद, मांस, मछली, अंडे, इनका सेवन किस प्रकार किया जाना चाहिए, यह इस पिरामिड में दर्शाया गया है। इसी संदर्भ में यूएसडीए का सबसे नवीन प्रयास है माई प्लेट फ़ूड गाइड, जिसे 2011 में बनाया गया। माई प्लेट पोषण के निर्देशों में एक प्लेट को चार खंडों में विभाजित किया गया है। यह चारों खंड सब्ज़ियाँ, अनाज, प्रोटीन और फल दर्शाते हैं और साथ में इसमें एक ग्लास भी है जो दूध और दुग्ध उत्पादों को दर्शाता है। <clears throat> विभिन्न खाद्य समूहों की पोषणीय गुणवत्ता के बारे में जानते हैं। सबसे बड़ा समूह जो जिसमें बहुत ज़्यादा खाद्य पदार्थों को हम इस्तेमाल करते हैं वो है अनाज। अनाजों से हमें मुख्य रूप से ऊर्जा, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन प्राप्त होती है। भारतीयों के आहार में अनाज ऊर्जा के मुख्य साधन है, जिनसे हमें कुल आहार की लगभग 70 से 80 प्रतिशत ऊर्जा प्रतिदिन प्राप्त होती है। भोजन में चूँकि अनाज का बहुत ज़्यादा भाग यूज़ होता है, उसका ज़्यादा प्रयोग होता है, तो यह प्रोटीन प्राप्ति का भी महत्वपूर्ण साधन है। सामान्यतः अनाजों में 6 से 12 प्रतिशत तक प्रोटीन पाया जाता है। अनाज में बहुत सारे विटामिन भी पाए जाते हैं, जैसे thiamine, niacin, pantothenic acid, B six आदि। अनाज में खनिज लवण भी अच्छे पाए जाते हैं, जो हैं कैल्शियम, लौह लवण आदि। जो मोटे अनाज होते हैं जैसे रागी, मडुआ, ये कैल्शियम के उत्तम स्रोत हैं और खनिज लवण और रेशे के भी उत्तम स्रोत हैं। अनाजों से प्राप्त प्रोटीन में लाइसिन नामक अमीनो अम्ल पाया जाता है और विटामिन ए और विटामिन सी पोषक तत्व अनाजों में उपस्थित नहीं होते। फिर है दालें। भारतीय आहारों में दालों का भी बहुत अधिक मात्रा में प्रयोग किया जाता है और शाकाहारी व्यक्तियों के लिए दालें प्रोटीन प्राप्ति का मुख्य साधन है। आ, हमारे भोजन में कई प्रकार की दालों का प्रयोग होता है, जैसे मूंग, चना, मसूर, उड़द, लोबिया, राजमा, सोयाबीन आदि। दालें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट एवं ऊर्जा प्राप्ति के उत्तम स्रोत हैं। यद्यपि प्राणी जगत से प्राप्त प्रोटीन के समान इनकी गुणवत्ता उतनी अच्छी नहीं होती, फिर भी शाकाहारी भोजन में यह मुख्य भूमिका प्रोटीन की साधन के लिए निभाती हैं। दालों में लगभग 19 से 24 प्रतिशत तक प्रोटीन होता है और इनमें विटामिन बी और खनिज लवण भी अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं। दालों में लाइसिन अमीनो अम्ल अच्छी मात्रा में उपस्थित होता है। इसमें थायमिन, राइबोफ्लेविन और फोलिक अम्ल भी अच्छी मात्रा में उपस्थित होते हैं। कैल्शियम और लौह लवण का भी उत्तम स्रोत है। विटामिन ए और सी इसमें नहीं पाए जाते, परंतु अगर हम दालों को अंकुरित करते हैं तो उनमें विटामिन सी की मात्रा पाई जाती है। अगला खाद्य समूह है दूध एवं दूध से निर्मित खाद्य पदार्थ। सामान्यतः गाय अथवा भैंस के दूध का हम सेवन करते हैं और इस समूह में दूध से निर्मित सारे ही खाद्य पदार्थों को सम्मिलित किया जाता है। सामान्यतः दूध को एक संपूर्ण आहार माना जाता है। इसमें कई प्रकार के पोषक तत्व होते हैं, जैसे प्रोटीन, वसा, कैल्शियम, राइबोफ्लेविन। दूध में पाया जाने वाला जो प्रोटीन होता है वह उत्तम गुणवत्ता प्रोटीन होता है, उसका जैविक मूल्य भी अधिक होता है। विभिन्न प्रकार के दूध जो पाए जाते हैं उनके पोषक मान में भी अंतर होता है, जैसे भैंस से प्राप्त दूध में गाय के दूध की अपेक्षा अधिक मात्रा में प्रोटीन एवं वसा होती है। दूध में जलांश की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। दूध से निर्मित पदार्थ भी प्रोटीन, कैल्शियम एवं वसा प्राप्ति के उत्तम स्रोत हैं और शिशुओं के आहार में दूध का महत्वपूर्ण स्थान है। दूध में उपस्थित शर्करा का नाम होता है लैक्टोज। यह विटामिन ए तथा विटामिन बी का भी एक उत्तम खाद्य स्रोत है। इसमें कैल्शियम लवण भी अच्छी मात्रा में उपस्थित रहता है। इसलिए सभी आयु वर्ग के व्यक्तियों को अपने आहार में दूध एवं दुग्ध उत्पाद अवश्य शामिल करना चाहिए, परंतु शिशुओं के आहार में दूध का महत्वपूर्ण स्थान है।
अगला खाद्य समूह है मांस, मछली एवं अंडा। विश्व भर में मांस, मछली और अंडे का आहार के रूप में प्रयोग किया जाता है। यह प्रोटीन प्राप्ति का उत्तम खाद्य स्रोत है। इससे प्राप्त प्रोटीन उत्तम गुणवत्ता की होती है। मांस से हमें लगभग 18 से 22 प्रतिशत तक प्रोटीन प्राप्त होता है। इसके अतिरिक्त मांस से हमें विटामिन बी, विटामिन ए और डी भी प्राप्त होता है। यकृत विटामिन ए, बी ट्वेल्व तथा बी कॉम्प्लेक्स का अति उत्तम साधन है। मछलियों से भी उच्च गुणवत्ता की प्रोटीन प्राप्त होती है और इनसे बहुअसंतृप्त वसी अम्ल भी अच्छी मात्रा में प्राप्त होते हैं। अंडे से हमें प्रोटीन एवं वसा अच्छी मात्रा में प्राप्त होती है। अंडे से प्राप्त प्रोटीन उच्च गुणवत्ता का प्रोटीन होता है, जिसका जैविक मान सर्वाधिक होता है। अंडे विटामिन ए की प्राप्ति का भी उत्तम स्रोत हैं। इसके अतिरिक्त अंडे द्वारा विटामिन डी तथा कुछ बी विटामिन भी प्राप्त होते हैं। इनसे लौह लवण भी प्राप्त होता है और अंडे का पीला भाग जो होता है वो कोलेस्ट्रॉल से, इसमें कोलेस्ट्रॉल उच्च मात्रा में होता है। अगला खाद्य समूह है फल। आहार में फलों का विशेष स्थान है। यह आहार को रुचिकर बनाते हैं और इसमें विविधता लाते हैं। फलों से हमें मुख्य रूप से जल, शर्करा, विटामिन सी एवं रेशा प्राप्त होते हैं। और जो खट्टे फल होते हैं जैसे आंवला, अमरूद, संतरा, नींबू आदि, इनसे विटामिन सी उत्तम मात्रा में पाया जाता है। पीले फलों से हमें जैसे जैसे आम, पपीता, संतरा में कैरोटीन प्राप्त होता है, जो विटामिन ए का एक रूप है। हरी पत्तेदार सब्जियां विटामिन, खनिज लवण एवं रेशे की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। कई प्रकार की हरी सब्जियों का जैसे पालक, बथुआ, मेथी, चौलाई, इनका आहार में प्रयोग किया जाता है। इनमें जलांश की मात्रा भी काफ़ी अधिक होती है। हरी पत्तेदार सब्जियों में बीटा कैरोटीन नामक वर्णक प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जो शरीर में जाकर विटामिन ए में परिवर्तित होता है। इसके अतिरिक्त इनमें विटामिन सी, राइबोफ्लेविन एवं फोलिक अम्ल जैसे विटामिन भी उपस्थित होते हैं और हरी सब्जियां कैल्शियम तथा लौह लवण का भी उत्तम स्रोत हैं। जड़ों एवं तनों वाली सब्जियों के अंतर्गत वे सब्जियां आती हैं जिन्हें हम पौधों के जड़ अथवा तने के भाग से प्राप्त करते हैं, जैसे आलू, शकरकंदी आदि। ये सब्जियां कार्बोहाइड्रेट एवं ऊर्जा का उत्तम स्रोत होती हैं और कुछ सब्जियों जैसे गाजर आदि में बीटा कैरोटीन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। अन्य सब्जियों में हम बैंगन, भिंडी, लौकी, तुरई आदि सब्जियों को सम्मिलित करते हैं, जिनसे हमें विटामिन सी, खनिज लवण एवं रेशे की प्राप्ति होती है। भारतीय आहार में कई प्रकार की मौसम की सब्जियों का प्रयोग किया जाता है, जिनसे हम आहार में विविधता उत्पन्न कर सकते हैं। पीले कद्दू में कैरोटीन पाया जाता है तथा टमाटर में लाइकोपीन नामक एक वर्णक पाया जाता है, जो बहुत अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है। और प्रायः इन सब्जियों में जलांश की मात्रा भी अधिक होती है और इनसे अल्प मात्रा में ऊर्जा भी प्राप्त होती है। वसा के अंतर्गत घी, मक्खन, विभिन्न तिलहनों से प्राप्त तेल जैसे सरसों, मूंगफली, सूरजमुखी आदि को सम्मिलित किया जाता है। इसके अतिरिक्त भारतीय आहार में रिफाइंड तेल का भी प्रयोग किया जाता है, जो वनस्पति से प्राप्त तेलों का परिष्कृत रूप होता है। कुछ मात्रा हाइड्रोजनीकृत वनस्पति तेल का भी प्रयोग किया जाता है।
सभी प्रकार के वसा जो होते हैं वह ऊर्जा के सघन स्रोत हैं। वनस्पति जगत अथवा तिलहनों से प्राप्त तेलों में बहुअसंतृप्त वसी अम्ल पाए जाते हैं और साथ ही इनसे हमें आवश्यक वसी अम्ल भी प्राप्त होते हैं, जो स्वास्थ्य की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। वसा के प्रयोग द्वारा भोजन के स्वाद एवं ऊर्जा के मूल्य में वृद्धि की जा सकती है। शक्कर तथा गुड़ का प्रयोग भोजन में मिठास उत्पन्न के लिए करने के लिए किया जाता है। यह ऊर्जा प्राप्ति के उत्तम स्रोत हैं। गुड़ में लौह लवण भी पाया जाता है। आहार में वसा एवं शक्कर का अत्यधिक मात्रा में परंतु प्रयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि इनके प्रयोग से मोटापा और हृदय रोग जैसी बीमारियाँ होने की अधिक संभावना होती है। तो शिक्षार्थियों, आज के व्याख्यान में हमने जाना कि आधारभूत खाद्य समूह क्या होते हैं और कैसे हम इनके द्वारा बुद्धिमत्तापूर्वक खाद्य पदार्थों का चयन करके एक संतुलित आहार की प्राप्ति कर सकते हैं। आने वाले व्याख्यानों में हम उचित आहार नियोजन के बारे में जानेंगे। धन्यवाद।